अगर आप बिल्कुल बेसिक और आसान भाषा में जानना चाहते हैं कि phonics क्या है, इसके सारे टेक्निकल टर्म्स हैं जो वो बिल्कुल सिंपल भाषा में समझना चाहते हैं, तो ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। नमस्ते, स्वागत है आपका MummyTuber India में। ये वीडियो शुरू करने से पहले मैं ये इन्फॉर्मेशन दे दूं कि मैं एक प्री स्कूल टीचर हूं, साथ में ही एक phonics ट्रेनर भी हूं। मेरे पास Jolly phonics का सर्टिफिकेशन है फ्रॉम CPT college UK. मैं phonics पे पूरी एक सीरीज़ शुरू करने वाली हूं जहां पे आप ये खुद भी जानेंगे कि phonics होता क्या है, इसकी एक एक बारीकी जानेंगे, साथ में ही अपने बच्चे को घर पे पढ़ाने का बिल्कुल आसान तरीका भी जानेंगे। तो सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन कि phonics है क्या, What is phonics? देखिए, phonics वो तरीका है जिससे आप बच्चे को कोई भी लैंग्वेज सिखा सकते हैं। यहाँ पे हम क्योंकि इंग्लिश की बात कर रहे हैं तो हम english phonics की बात कर रहे हैं, जिस तरीके से आप बच्चे को इंग्लिश लैंग्वेज रीड करना और लिखना भी सिखा सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन, बच्चे को हम phonics कैसे सिखा सकते हैं? हम बच्चे को phonics उसकी फोनीमिक अवेयरनेस डेवलप करके सिखा सकते हैं। फोनीमिक अवेयरनेस क्या होती है? वो जो बच्चा सुनता है, जो देखता है, फिर जो उन दोनों में कनेक्शन बिठाता है, उसको हम फोनीमिक अवेयरनेस कहते हैं। हमें क्या करना है, हमें उसकी फोनीमिक अवेयरनेस डेवलप करनी है। हम जितनी जल्दी और जितनी अच्छी तरीके से उसकी फोनीमिक अवेयरनेस डेवलप करेंगे, बच्चा उतनी ही जल्दी रीड करना इंग्लिश को और बोलना सीख जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री, phonetics और phonics क्या होते हैं? क्या ये सेम होते हैं या क्या ये डिफरेंट होते हैं? कई बार हमें phonics वर्ड सुनने को मिलता है और कई बार फोनेटिक्स वर्ड सुनने को मिलता है, तो पेरेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये किस चीज़ की बात कर रहे हैं। कंफ्यूज होने की कोई बात नहीं है। वैसे अगर टेक्निकली देखा जाए तो phonics और फोनेटिक्स अलग-अलग होते हैं, इनका डिक्शनरी मीनिंग भी अलग-अलग है, पर इन जनरल जब हम बात करते हैं तो उनको इंटरचेंजेबली यूज़ कर लेते हैं। तो अगर आपको क-, किसी जगह पर phonics की जगह फोनेटिक्स सुनाई दे जाए या फोनेटिक्स की जगह phonics सुनाई दे जाए, इनमें से कोई भी एक सुनाई दे जाए, मतलब कि हम एक ही चीज़ की बात कर रहे हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो ये है कि मैं अपने बच्चे को सिंथेटिक phonics कैसे पढ़ा सकता हूँ। देखिए, आजकल ज़्यादातर स्कूल्स में सिंथेटिक phonics ही पढ़ाया जाता है, एनालिटिकल phonics नहीं पढ़ाया जाता है। और इसके कई तरीके होते हैं, कई करिकुलम्स अवेलेबल हैं। जैसे पहला तरीका जो होता है वो है अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में पढ़ाना। जैसे ए टू लेके ए से लेके जेड तक जो अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर होता है, तो हर लेटर का हम साउंड पढ़ाते हैं बच्चे को, ए ब क, और उसके बाद इन साउंड्स को ब्लेंड करना यानी कि जोड़ना सिखाते हैं, फिर उससे बच्चा वर्ड्स रीड करना सीख जाता है। तो बहुत से करिकुलम्स अवेलेबल हैं, आप ऑनलाइन चेक करेंगे आपको बहुत सारे मिल जाएंगे, मतलब पाँच छः तो आराम से मिल जाएंगे। लेकिन जो सबसे पॉपुलर करिकुलम है, जो पूरे वर्ल्ड में पॉपुलर है, इंडिया में भी पॉपुलर है, वो है Jolly phonics. Jolly phonics में लाइन से नहीं पढ़ाते हैं, जैसे ए बी सी डी ऐसे लाइन से नहीं पढ़ाएंगे, उनका थोड़ा अलग मेथड है, उनके ग्रुप्स बने हुए हैं और ये मेथड थोड़ा ठीक भी और पॉपुलर इसलिए है क्योंकि इंग्लिश थोड़ी टेक्निकल लैंग्वेज है, तो जो वर्ड्स में साउंड दिखते हैं कई बार वो साउंड्स वैसे बोले नहीं जाते हैं। तो इसके सॉल्यूशंस Jolly phonics में दिए गए हैं कि कैसे बच्चे को वो साउंड पढ़ना सिखाएं। Jolly phonics की सबसे अच्छी बात ये लगती है कि ये एक मल्टी सेंसरी अप्रोच यूज़ करता है। मतलब कि एक साउंड को पढ़ाने के सिंपल बस बच्चे को साउंड नहीं बताते हैं, एक स्टोरी के थ्रू बताते हैं, राइम्स होते हैं, मतलब जिंगल्स होते हैं, जॉली जिंगल्स होते हैं और कलरफुल पिक्चर्स होते हैं। तो बच्चा सुन के भी करता है, देख के भी करता है, डांस करके भी करता है, गा के भी करता है। इनफैक्ट ऑटिज़म, डिसलेक्सिया जैसे जो लर्निंग डिसेबिलिटीज़ वाले बच्चे होते हैं, ऐसा पाया गया है कि इस करिकुलम के थ्रू वो बच्चे भी अच्छे से phonics सीख जाते हैं। Jolly phonics में फाइव बेसिक स्किल्स होते हैं, यानी कि पूरे प्रोग्राम को पांच पार्ट्स में डिवाइड किया गया है और बहुत ही सिस्टमैटिक तरीके से, मतलब कौन सा पार्ट कब पढ़ाना है, किसके साथ पढ़ाना है, वो बताया जाता है, जिससे बच्चे आसानी से चीज़ें सीखते हैं।
Jolly phonics में फाइव बेसिक स्किल्स होते हैं, ये आप फाइव पिलर्स बोल सकते हैं। तो ये जो फाइव बेसिक स्किल्स होते हैं उसमें से पहला होता है लर्निंग द लेटर साउंड। तो आप लेटर साउंड जो होते हैं वो हम सबसे पहले बच्चे को सिखाते हैं। Jolly phonics में 42 लेटर साउंड्स होते हैं और ये जो लेटर साउंड्स होते हैं इनको A B C D sequence में नहीं पढ़ाया जाता है, इनको ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है। यानी जो 42 साउंड्स होते हैं उनको सात ग्रुप में डिवाइड किया गया है। मेरे जो आगे के वीडियोस होंगे मैं एक वीडियो में एक ग्रुप कवर करूंगी और उनसे रिलेटेड एक्टिविटीज़ और worksheets भी दिखाऊंगी पढ़ाने के तरीके के साथ।
सेकेंड स्किल होता है वो है लर्निंग लेटर फॉर्मेशन। जी हाँ, Jolly phonics में सिर्फ साउंड्स उनको ब्लेंड करना और रीड करना नहीं सिखाते हैं, बच्चे को छोटी उम्र से लिखना भी सिखाते हैं। और पूरे करिकुलम में कुछ ऐसे टिप्स भी दिए गए हैं जिससे बच्चे की हैंड राइटिंग भी इम्प्रूव होती है। थर्ड स्किल है ब्लेंडिंग। ब्लेंडिंग को आप आसान भाषा में ऐसे समझ सकते हैं कि मान लीजिए आपको कोई रेसिपी बनानी है पहली बार, आपको उसके सारे इंग्रेडिएंट्स की लिस्ट मिल गई है कि भाई ये ये सामग्री उसमें पड़ेगी, लेकिन आपको उन उस सामग्री डालने का एक ऑर्डर नहीं पता है। शायद उसमें कुछ अलग तरीके से कुछ चीज़ डालनी हो जिससे उसका स्पेशल टेस्ट आए, लेकिन आपको वो ऑर्डर नहीं पता है तो आप नॉर्मल तरीके से बनाएंगे और वो डिश इतनी टेस्टी नहीं बनेगी। ब्लेंडिंग का भी यही है, बच्चों को साउंड पता है लेकिन हमें ये नहीं पता है कि कौन सी साउंड या साउंड्स को ब्लेंड कैसे करते हैं, वॉवल कॉन्सोनेंट को कैसे ब्लेंड करते हैं। तो बच्चे को साउंड्स आ जाएंगे बट उनको यूज़ करना नहीं आएगा, तो उनको रीडिंग भी अच्छे से नहीं आएगी। फोर्थ स्किल जो Jolly phonics में सिखाई जाती है वो है सेगमेंटेशन, सेगमेंटिंग।
इसमें क्या होता है कि बच्चे को सुन के, देख के इंडिविजुअल लेटर साउंड्स पहचाननी होती हैं। जैसे कोई वर्ड दिया है, अब उसको बताना है उसमें अलग-अलग कितने लेटर साउंड्स हैं। सेगमेंटिंग इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि आपने कोई वर्ड बोला, अब बच्चा अलग-अलग साउंड्स उसमें जब तक पहचान नहीं पाएगा तो वो लिख भी नहीं पाएगा। जैसे मैंने बोला पैन, तो बच्चा प ए न, जब ये तीन अलग-अलग साउंड्स जब तक पहचानेगा नहीं, सुन के आइडेंटिफाई नहीं करेगा, इस वर्ड को ब्रेक नहीं करेगा, तब तक वो लिख भी नहीं पाएगा पैन की स्पेलिंग। और फिफ्थ बेसिक स्किल है tricky words, sight words. Jolly phonics में ट्रिकी वर्ड्स बोलते हैं। ये वो वर्ड्स होते हैं जो phonics के रूल्स नहीं फॉलो करते हैं, तो इन वर्ड्स को बच्चे को एज इट इज़ learn करना पड़ता है। Jolly phonics में ये सारे वर्ड्स की लिस्ट दी गई है, जैसे आई, माई, टू, योर, ये सब ये सब ट्रिकी वर्ड्स हैं। Jolly phonics में ये जो पहली चार स्किल्स मैंने बताई हैं उनको साइड बाय साइड साइमल्टेनियसली बच्चों को पढ़ाया जाता है, लेकिन जो फिफ्थ है यानी कि ट्रिकी वर्ड्स, इनको थोड़ा सा बाद में शुरू करते हैं। तो ये था Jolly phonics के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन। आने वाले वीडियोस में मैं ये सारी इन्फॉर्मेशन बिल्कुल डिटेल में, मतलब स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी और डे वाइज प्लान दूंगी कि किस दिन क्या पढ़ाना है और किस तरीके से बच्चे को पढ़ाना है। तो देखते रहिए MummyTuber India, subscribe ज़रूर करिएगा, bell icon ज़रूर दबाइएगा जिससे आपको notifications मिले और आप खुद भी सीखें phonics, बच्चे को भी सिखाएं। One last information, I run phonics classes in Pune. So if you are in Pune, you can enroll your child in my phonics classes, or you can also enroll yourself in my phonics classes. Drop me a mail at mummytuberindia at the rate gmail dot com. Till then, keep watching MummyTuber India. Thank you. Namaste.